हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, आपकी यूट्यूब चैनल Job India में स्वागत करता हूं। प्यारे दोस्तों, अभी आपने हमारे यूट्यूब चैनल Job India को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर दो। UPPSC नर्स भर्ती 2023। दोस्तों, UPPSC की तरफ से 2240 पदों पर स्टाफ नर्स मेल फीमेल की परमानेंट भर्ती निकाली गई है। दोस्तों, सबसे अच्छी बात, ऑनलाइन शुरू हो चुका है और आप लोग जो हैं 21 सितंबर तक फॉर्म को अप्लाई कर सकते हो। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में बात करेंगे UPPSC नर्सिंग पुरुष महिला की जो वैकेंसी निकाली गई है 2240 पदों पर। इसमें दोस्तों OTR से रिलेटेड जो है बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं कि सर OTR नंबर कैसे निकालें, OTR नंबर कैसे देखें। तो आज इस वीडियो में जानकारी देंगे कि OTR नंबर कैसे आप लोगों को देखना है और इसके साथ ही OTR में कैसे आपको संशोधन करना है, OTR में आप लोग क्या-क्या करेक्शन कर सकते हैं इसकी भी जानकारी देंगे। एंड OTR नंबर जो है आप लोगों को कहां पर मिलेगा इसकी जानकारी देंगे। बिना OTR नंबर के कैसे आप लोग लॉगिन कर सकते हो इसकी जानकारी देंगे। मोबाइल नंबर से भी आप लोग लॉगिन कर सकते हो, ईमेल आईडी से भी आप लोग लॉगिन कर सकते हो। तो UPPSC से नर्सिंग ऑफिसर पुरुष महिला की परमानेंट भर्ती निकाली गई है। 2240 पदों पर वैकेंसी आ चुकी है। बहुत ही ज़बरदस्त वैकेंसी UPPSC से दोस्तों निकाली गई है। तो अभी मैं बताऊंगा कि OTR नंबर कैसे आपको देखना है। तो चलिए आपको लेके चलते हैं UPPSC की वेबसाइट पर। तो दोस्तों, आप लोग देख पा रहे होंगे UPPSC की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो चुकी है। UPPSC प्रयागराज होम पेज है। यहाँ पे देखिए संडे 27 अगस्त 2023, Uttar Pradesh public service commission संघ, यहाँ पे Uttar Pradesh public service commission, Uttar Pradesh लोक सेवा आयोग का दोस्तों बिल्कुल ऑफिशियल वेबसाइट है। और इस वेबसाइट पर जैसे आप लोग आओगे तो यहाँ पे ऑल नोटिफिकेशंस एडवर्टीजमेंट्स का ऑप्शन शो कर रहा है। इस पर क्लिक करके आप लोग जो हैं अपना नर्सिंग का जो विस्तृत विज्ञापन है 2240 वाली, उसे जो है डाउनलोड कर सकते हैं और फॉर्म को भी अप्लाई कर सकते हैं। बाकी आप लोगों को नीचे आना है, ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सबमिशन, इस वाले ऑप्शन पे आओगे तो नीचे बहुत सारे ऑप्शन शो कर रहे हैं। यहाँ पे एक ऑप्शन शो कर रहा है, जैसे आप लोग नीचे आओगे OTR बेस्ड, देखिए OTR बेस्ड कैंडिडेट डैशबोर्ड, इस पर आप लोग क्लिक करके डैशबोर्ड पे भी जा सकते हो, OTR डैशबोर्ड पे भी जा सकते हो। और इसके साथ ही जैसे आप लोग नीचे आओगे तो यहाँ पे रिक्रूटमेंट डैशबोर्ड जो है शो कर रहा है, इस पे भी आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। जो भी विज्ञापन जारी किया जाएगा नई नई, उसे जो है यहाँ पे डैशबोर्ड में शो करेगा। इसके बाद दोस्तों आप लोगों को बता दें, जैसे आप लोग नीचे आओगे तो कैंडिडेट हेल्प डेस्क सेक्शन यहाँ पे है, इस पे आप लोगों को नीचे आना है। जैसे आप लोग दोस्तों नीचे आओगे तो एक यहाँ पे ऑप्शन शो कर रहा है न्यू करके, देखिए न्यू करके यहाँ पे एक ऑप्शन शो कर रहा है नो your OTR number, इस वाले ऑप्शन पे आप लोगों को क्लिक करना है।
जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो OTR नंबर यहाँ से आप लोग देख सकते हैं। तो इस समय जो है OTR में ज़्यादा फॉर्म भरे जा रहे हैं क्योंकि अपकमिंग वैकेंसी आ रही है, वैकेंसी चल रही है, इसलिए OTR में जो है फॉर्म भरे जा रहे हैं। अभी आपने OTR फिल नहीं किया है, OTR फिल दोस्तों कर लो, क्योंकि जो है सर्वर डाउन इस समय चल रहा, थोड़ी सी बफरिंग चल रही है, इसलिए मैं आपसे बोल रहा हूँ कि OTR आप लोग भर लेना। OTR पेज ओपन हो चुका है, वन टाइम रजिस्ट्रेशन OTR, एकल अवसरी पंजीकरण OTR, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग UPPSC. यहाँ पे देखिए, अगर आपको OTR नंबर देखना है तो आपको लॉगिन करना है, बिना लॉगिन के आप लोग OTR नंबर नहीं पा नहीं ले पाएंगे। तो OTR नंबर लेने के लिए, OTR नंबर देखने के लिए आप लोग क्या कर सकते हो, तो यहाँ पे लॉगिन का ऑप्शन शो कर रहा है। आप जैसे इस पर क्लिक करोगे तो साइन अप का ऑप्शन आ जाएगा, लेकिन आपको लॉगिन करना है तो आपको लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग लॉगिन करोगे, यानी कि आप लोग लॉगिन दो तरीके से कर सकते हो, एक आप लोग OTP के थ्रू जो है लॉगिन कर सकते हो, एक आप लोग पासवर्ड के थ्रू भी लॉगिन कर सकते हैं। जैसे कि मैंने OTP पे क्लिक कर रखा है, इसके बाद यूजर लॉगिन आईडी यहाँ पे दिया गया है। तो लॉगिन आईडी में देखोगे तो आपके कितने ऑप्शन शो कर रहे हैं, तीन ऑप्शन शो कर रहे हैं। एक मोबाइल नंबर यहाँ पे शो कर रहा है, एक आप लोगों का ईमेल आईडी शो कर रहा है, एक आप लोगों का OTR नंबर शो कर रहा है। अभी आपके पास तो OTR नंबर है नहीं, तो आप लोग जो है मोबाइल नंबर के थ्रू लॉगिन करके OTR नंबर प्राप्त कर सकते हैं, या फिर ईमेल आईडी से लॉगिन करके OTR नंबर प्राप्त कर सकते हैं। जैसे मोबाइल नंबर मैंने सेलेक्ट कर रखा है, तो अब आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर जो लॉगिन आईडी शो कर रहा है, यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको देना है। इसके बाद मोबाइल नंबर पे OTP आएगा, तो जैसे आप लोग मोबाइल नंबर फिल करोगे, इसके बाद आपको गेट OTP वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको OTP देना है। फिर यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड जो शो कर रहा है यहाँ पे XV3X4, ये आप लोगों को यहाँ पे इंटर वेरिफिकेशन कोड, यहाँ पे आपको वेरिफिकेशन कोड फिल करके लॉगिन कर लेना है। और जैसे आप लोग लॉगिन करोगे आपका दोस्तों OTR नंबर आपको प्राप्त हो जाएगा। दो सेकंड के अंदर आप लोग OTR नंबर लॉगिन करके ले सकते हैं। इसी तरीके से आप लोग अगर ईमेल आईडी से जो है OTR नंबर लेने वाले हो तो यहाँ पे ईमेल आईडी सेलेक्ट करो, यहाँ पे आपको ईमेल आईडी देना है, फिर आपको गेट OTP वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, आपके ईमेल पर OTP आएगा, उसे यहाँ पे फिल करिए, यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड फिल करिए। इसके बाद दोस्तों आप लोग लॉगिन करके OTP नंबर ले सकते हो। तो बहुत सारे कमेंट आ रहे थे कि सर OTP OTP नंबर कहाँ पे मिलेगा, OTP नंबर कैसे निकाले। तो इसी पेज पर, इस पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहाँ पे क्लिक करके डायरेक्ट आप लोग इस पेज पर आइए। इस पेज पर आने पर आपको OTP नंबर मिलेगा लॉगिन करके। तो यहाँ पे आपको OTP नंबर मिल जाएगा, लॉगिन करके आप लोग OTP नंबर ले सकते हो। आप बात करेंगे कि OTP में आप लोग क्या क्या संशोधन कर सकते हो। सबसे पहले यहाँ पे देखिए, ये साफ साफ यहाँ पे बताया जा रहा है कि एकल अवसरी पंजीकरण प्रक्रिया के अंतर्गत OTP के अंतर्गत अभ्यर्थी अब अपने व्यक्तिगत विवरण मोबाइल एंड ईमेल को छोड़ के संशोधन OTP नंबर जारी होने के उपरांत कर सकता है। यानी जो भी आपका पर्सनल डिटेल्स है, आप लोग जो है मोबाइल एंड ईमेल को छोड़ के सब कुछ यहाँ पे जो भी आपका व्यक्तिगत विवरण है, जो भी आप जो भी आपका पर्सनल डिटेल्स है, आप लोग संशोधन कर सकते हैं। लॉगिन करके आप लोग वहाँ पे संशोधन कर सकते हैं। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट था कि आप लोग मोबाइल नंबर और ईमेल जो है संशोधन नहीं कर सकते हैं, बाकी सब कुछ आप लोग संशोधन यहाँ पे कर सकते हैं। ये आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर भी बताया गया कि वन टाइम रजिस्ट्रेशन प्रोसेस में मॉडिफाई क्या क्या आप लोग कर सकते हैं, तो पर्सनल डिटेल्स आप लोग मॉडिफाई कर सकते हैं, लेकिन आपको नंबर एंड ईमेल आईडी छोड़ के मोबाइल एंड ईमेल आप लोग जो है चेंज यहाँ पे नहीं कर सकते हैं, बाकी आप लोग जो हैं चेंज कर सकते हैं। अब दोस्तों मेरे पास कमेंट आ रहे कि सर हमने ओटीपी के लिए आवेदन कर दिया है, अब हमें ओटीपी जो है कितने घंटे के अंदर मिलेगी, यानी कितने दिनों के अंदर या कितने घंटे के अंदर मिलेगी। तो ओटीपी आपको बहत्तर घंटे के अंदर ही मिलने वाली है। बाकी चलिए मैं आपको लेके चलता हूँ नोटिफिकेशंस वाले पेज पर। यहाँ पे ऑल नोटिफिकेशंस का पेज है, इस पेज पर आओगे तो यहाँ पे नर्सिंग की वैकेंसी है, 21 अगस्त से ऑनलाइन शुरू हो चुकी है, 21 सितंबर तक आप लोग फॉर्म भरोगे। व्यू एडवर्टीजमेंट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके फुल नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लो। यहाँ पे बताया गया है कि ओटीपी जो है आपको कब मिलेगा। बाकी मैंने आपको ओटीपी के बारे में जानकारी दे दी है। ओटीपी नंबर के अभाव में ऑनलाइन आवेदन सबमिट नहीं किया जा सकता है। ऐसे अभ्यर्थी जिन्होंने ओटीपी नंबर प्राप्त नहीं किया है वे ऑनलाइन आवेदन करने के बहत्तर घंटे पूर्व आयोग की वेबसाइट परीक्षा डॉट N आई सी डॉट इन से ओटीपी नंबर प्राप्त कर लें। O T P O T R number प्राप्त करने के उपरांत ही आयोग की वेबसाइट UPPSC पर ऑनलाइन आवेदन सबमिट किए जा सकते हैं। जैसे आपने जो है आज ओटीपी फिल कर दिया है तो इसके थ्री डेज के बाद जो है आप लोग UPPSC पे जाकर नर्सिंग के लिए फॉर्म भर सकते हैं, यानी कि तीन दिनों के अंदर बहत्तर घंटे के अंदर जो है आप लोगों को ओटीपी मिल जाएगा। लॉगिन करके आप लोग ओटीपी ले सकते हैं। धन्यवाद।